Welcome back guys on backbencher medicos, जहाँ पे हम टॉपिक्स डिस्कस करते हैं Question Answer की फॉर्मेट में। सो गाइस देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन क्या है। सो गाइस आज का हमारा क्वेश्चन है classify hepatitis virus, discuss pathogenesis and laboratory diagnosis of hepatitis B virus. Okay, तो ये होगा हमारा क्वेश्चन। तो सबसे पहले हम देखेंगे क्लासिफिकेशन। सो गाइस यहाँ पे जो है हमारे पास हेपेटाइटिस के फाइव वायरसेस है, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D और हेपेटाइटिस ई। तो यहाँ पे जो हमारे पास पाँच हेपेटाइटिस वायरस के टाइप्स है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसकी फैमिली। सो गाइस फैमिली के लिए जो है हमारे पास निमोनिक है private hospital favours rich client. ये जो है ये निमोनिक है हमारे पास फैमिली के लिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे हेपेटाइटिस का, हेपेटाइटिस ए का, ए की फैमिली कौन सी है, पिकोरना वायरस। हेपेटाइटिस बी की फैमिली है हेपेडना वायरस। हेपेटाइटिस सी की फैमिली है फ्लैवी वायरस। और हेपेटाइटिस डी की जो है उसकी कोई फैमिली नहीं है, वो है आरएनए डिपेंडेंट वायरस है। और हेपेटाइटिस ई की जो फैमिली है वो है कैल्सी वायरस। तो ये हो गया हमारी फैमिली। उसके बाद हम देखेंगे जीनोम। तो जीनोम जो है गाइस हेपेटाइटिस ए का जीनोम जो है वो आरएनए है, हेपेटाइटिस बी का डीएनए, हेपेटाइटिस सी का आरएनए, हेपेटाइटिस डी का आरएनए और हेपेटाइटिस ई का आरएनए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सिर्फ hepatitis b virus का जो है जीनोम जो है वो डीएनए है, बाकी सबका आरएनए है यहाँ पे। नेक्स्ट है एनवेलप। तो एनवेलप जो है हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई में जो है वो एनवेलप एब्सेंट होता है, बाकी सब में जो है एनवेलप प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कल्टीवेशन। तो कल्टीवेशन जो है यहाँ पे हेपेटाइटिस ए का कल्टीवेशन जो है वो पॉसिबल है, बाकी किसी का भी कल्टीवेशन पॉसिबल नहीं है। मोड ऑफ इन्फेक्शन, तो हेपेटाइटिस ए का जो मोड ऑफ इन्फेक्शन है वो है फीको ओरल रूट, और हेपेटाइटिस ई का भी सेम है फीको ओरल रूट। बाकी हेपेटाइटिस बी का ब्लड और सेक्सुअल इंटरकोर्स, और सी और डी का भी सेम। नेक्स्ट हम देखेंगे वैक्सीन। तो वैक्सीन जो है यहाँ पे हमारे पास अवेलेबल है हेपेटाइटिस ए के लिए, हेपेटाइटिस बी के लिए और हेपेटाइटिस ई के लिए। हेपेटाइटिस सी और डी के लिए यहाँ पे वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। सो गाइस ये हो गया हमारा इसका hepatitis virus का क्लासिफिकेशन। नेक्स्ट हम देखेंगे स्ट्रक्चर। तो hepatitis b virus का स्ट्रक्चर देखेंगे हम। It's the most important hepatitis causing DNA virus. तो सबसे पहले हम इसका सिंपली स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करते हैं ये देखेंगे। सो गाइस सबसे पहले हमें यहाँ पे एक सर्कल बनाना है, छोटे छोटे सर्कल्स का। तो ये हो गया हमारा एनवलप। तो ये हो गया हमारा एनवलप। उसके बाद जो हम बनाएंगे न्यूक्लियोकैप्सिड, यहाँ पे हम ऐसे हेक्सागोन बनाएंगे और ये हो गया हमारा न्यूक्लियोकैप्सिड। उसके बाद जो है यहाँ पे एंजाइम और डीएनए स्ट्रैंड। ऐसे हम सिंपली इसको ड्रॉ कर सकते हैं hepatitis b virus का स्ट्रक्चर। अभी इसको हम लेबलिंग कर देंगे।
सो गाइस यहाँ पे जो है एनवेलप जो कि हेपेटाइटिस एस एंटीजन यहाँ पे फॉर्म करता है, न्यूक्लिक कैप्सिड जो कि हेपेटाइटिस सी एंटीजन यहाँ पे फॉर्म करता है। यहाँ पे डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज और यहाँ पे डीएनए है ये positive and negative strands, DNA के जो है पॉजिटिव एंड नेगेटिव स्ट्रैंड्स। तो ये होगा हमारा structure of hepatitis B virus. यहाँ पे जो hepatitis b virus हमारा उसका डायमीटर है 42 नैनोमीटर और उसके इनर कोर का डायमीटर जो है वो है 27 नैनोमीटर। जो सीरम होता है पेशेंट्स के उसमें तीन टाइप्स के पार्टिकल यहाँ पे हमें दिखते हैं। एक होता है स्पीयर जिसका डायमीटर होता है जो कि 22 नैनोमीटर का होता है, फिलामेंट जो कि 22 नैनोमीटर का होता है और डेन पार्टिकल जो कि 42 नैनोमीटर का होता है। तो form the H B S antigen non infectious sphere और जो फिलामेंट पार्टिकल जो है वो सरफेस एंटीजन फॉर्म करते हैं hepatitis b virus के लिए, वायरस का, जो कि नॉन इन्फेक्शियस होता है, और जो डेन पार्टिकल है वो हमारा इन्फेक्शियस होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे डीएनए वायरस। तो यहाँ पे जो है टू जो हेपेटाइटिस बी में जो होता है वो जीनोम कौन सा होता है, डीएनए होता है। यहाँ पे टू लीनियर डीएनए स्ट्रैंड्स यहाँ पे हमें दिखते हैं, पॉजिटिव स्ट्रैंड और निगेटिव स्ट्रैंड। नेक्स्ट हम देखेंगे DNA polymerase has DNA dependent DNA polymerase enzyme और आरएनए डिपेंडेंट रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। यहाँ पे हमें दो एंजाइम, यहाँ पे हमें दो एंजाइम्स दिखते हैं hepatitis b virus में। Next complete virus is known as Dane particle जो कि 42 नैनोमीटर इन डायमीटर होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे जीन्स। तो यहाँ पे जो है हमारे पास फोर जीन्स है hepatitis b virus के लिए, पी सी एस एक्स। तो पी जीन जो है वो कोड करता है पॉलीमरेज एंजाइम के लिए, सी जीन जो है वो कोड करता है कोर एंटीजन और एनवेलप एंटीजन के लिए, और एस जीन जो है वो कोड करता है हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन के लिए, और एक्स जीन जो है वो इनएक्टिवेट करता है पी फिफ्टी थ्री प्रोटीन को। तो ये हमारा डिस्क्रिप्शन किसका, structure of hepatitis b virus का। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके mode of infection. So guys mode of infection जो है इसका blood and blood product transfusion, sex intercourse, needle stick injury, mother to child during birth, जो कि रिस्क फैक्टर जो है हम इसको एनवेलप एंटीजन से जो है हम इसको देख सकते हैं। अगर कैरियर मदर है और hepatitis H B antigen अगर एच बी एंटीजन यहाँ पे अगर पॉजिटिव है तो रिस्क जो है नाइन्टी परसेंट होता है, और कैरियर मदर है और H B antigen, H B antigen अगर यहाँ पे निगेटिव है तो रिस्क जो है वो टेन टू फिफ्टीन परसेंट होता है। तो ये हो गया हमारा mode of infection of hepatitis b virus. So guys next हम देखेंगे laboratory diagnosis. तो यहाँ पे हम जो है आ, सबसे पहले हम सीरोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेशन देखेंगे। मंथ्स ऑफ एक्सपोजर वन, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मंथ्स ऑफ एक्सपोजर हमने एक्स एक्सिस पे डिनोट किया है। तो देखेंगे हम एक एक करके। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले तो यहाँ पे जो है सबसे पहले ब्लड में अपीयर होता है एच बी एस एंटीजन जो कि परसिस्ट करता है सिक्स मंथ तक। उसके बाद जो है यहाँ पे हमें एच बी एस एंटीजन की antibodies यहाँ पे फॉर्म होती है। नेक्स्ट जो है एंटी एच बी सी, यहाँ पे जो है सीधे हमें सीरम में जो है हमारे एंटी एच बी सी दिख रही है, कोर एंटीजन एंट कोर एंटीजन जो है यहाँ पे हम डायग्नोज नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे हम सीधा antibodies डायग्नोज कर रहे हैं एच कोर एंटीजन के लिए। ओके, तो H B C antigen antibodies जो है यहाँ पे हम डायग्नोज कर रहे हैं वन मंथ के बाद। ओके, नेक्स्ट जो है उसके बाद एच बी एनवेलप एंटीजन जो है एच बी एंटीजन भी डायग्नोज उसी टाइम पे होता है नियर अबाउट वन मंथ, और उसके बाद जो परसिस्ट करता है फाइव मंथ तक, और उसके बाद जो है एंटी एच बी यहाँ पे हमें दिखाई देती है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं अगर आई जी एम antibodies है कोर एंटीजन के लिए, स्टार्ट अर्ली जो इन्फेक्शन होता है उसमें जो है आई जी एम antibodies यहाँ पे हम देख सकते हैं कोर एंटीजन के लिए, और लेट इन्फेक्शन में जो है आई जी antibodies हम देख सकते हैं कोर एंटीजन के लिए। ओके, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं अगर acute acute early acute acute disease है और या फिर अर्ली डिसीज है तो यहाँ पे एच बी एस एंटीजन यहाँ पे हम देख सकते हैं, और अगर लेट लेट इन्फेक्शन है तो यहाँ पे जो है या फिर क्रोनिक है तो यहाँ पे anti H B S antigen हम यहाँ पे sorry anti H B S antibodies यहाँ पे हम देख सकते हैं। तो ये होगा हमारा डायग्राम का डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके पॉइंट्स। तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखेंगे एच बी एस एंटीजन जो कि first marker appear in blood rarely persist beyond six month. तो यहाँ पे जो है सरफेस एंटीजन जो है यहाँ पे फर्स्ट अपीयर होता है ब्लड में और जो कि सिक्स मंथ तक परसिस्ट करता है। नेक्स्ट है H B C antigen core antigen never appears in serum. तो एच बी सी एंटीजन जो है यहाँ पे हमें सीरम में नहीं दिखता है। H B antigen appears concurrently with or soon after H B S antigen indicates active intrahepatic viral replication. तो ये हमारा एच बी एंटीजन का सिग्निफिकेंस। नेक्स्ट है anti H B C appears one to two weeks after H B S antigen, I G M type acute infection अगर और अगर antibodies आई जी जी टाइप है तो क्रोनिक इन्फेक्शन। तो ये हमारा एंटी एच बी सी। नेक्स्ट है एंटी एच बी अगर H B H B antibodies अगर यहाँ पे हमें दिख रही है तो वो सिग्निफिकेंट है लो इन्फेक्टिविटी का, और एंटी एच बी एस यहाँ पे दिख रहे हैं तो प्रोटेक्टिव antibodies है जो कि ओनली मार्कर है जो कि वैक्सीनेटेड पीपल में प्रेजेंट होता है। और D N A polymerase enzyme जो है वो क्वांटिटेटिव मार्कर है वायरल रिप्लिकेशन के लिए। तो ये हो गया हमारा laboratory diagnosis of hepatitis B virus.